तो गाइस अगर आप भी मेरी तरह एक यूट्यूबर हैं, अगर आपका भी यूट्यूब पर एक चैनल है, तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि हमारी वीडियो कब और कैसे वायरल होती है। यूट्यूब का एल्गोरिदम ऐसा क्या करता है जिसकी वजह से हमारी वीडियो यहाँ पर बूस्ट पकड़ती है। आपने यहाँ पर देखा होगा, अगर आप यहाँ पर यूट्यूब पर रेगुलर काम कर रहे हैं, आप यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपलोड कर रहे हैं, तो आपने देखा होगा आपकी कुछ वीडियो यहाँ से बूस्ट पकड़ रही होंगी और कुछ वीडियो आपकी नीचे डाउन जा रही होंगी। तो क्या वजह होती है जिसकी वजह से यहाँ पर हमारी वीडियो वायरल होती है? आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट बताऊंगा, अगर इन पॉइंट को आप ध्यान रखेंगे तो आपकी वीडियो भी यहाँ पर वायरल हो सकती है। अब यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि तेरी वीडियो तो यहाँ पर वायरल हो नहीं रही है और मुझे सिखा रहा है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर मैंने क्या गलती की जिसकी वजह से मेरी यहाँ पर कुछ वीडियो डाउन चली गई हैं और कुछ वीडियो यहाँ पर बूस्ट पकड़ रही हैं। तो उन्हीं वीडियो में दोनों में कंपेयर करूंगा और यहाँ पर बताऊंगा मैंने इस वाली वीडियो में क्या गलती की है और इस वाली वीडियो में क्या ट्रिक लगाई जिसकी वजह से ये वीडियो वायरल हुई। तो चलिए फिर वीडियो को ज़्यादा लंबा न करते हुए वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट और आपको बताते हैं कि यहाँ पर क्या वजह होती है जिसकी वजह से हमारी वीडियो वायरल हो जाती है। बट अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो गाइस सबसे पहले हम यहाँ से ओपन कर लेंगे Y T studio. Y T studio आप प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लेना, उसके बाद आप अपने चैनल को लॉगिन कर लेना। जब आप इसको ओपन करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस होगा। अब आपको करना क्या है, आपको ऊपर थ्री लाइन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है एंड सबसे लास्ट में एनालिटिक्स पे क्लिक कर देना है। तो आपके सामने इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरे यहाँ पर टॉप फाइव वीडियो चल रही हैं जो कि रेगुलर यहाँ पर व्यूज़ ला रही हैं। तो आपको सबसे पहले आपको ऊपर दिख रही होगी कि यूट्यूब पर फ्री फायर लाइव स्ट्रीमिंग कैसे करते हैं। तो इसको मैं ओपन करता हूं तो आपको यहां पर दिखेगा। तो उसके बाद यहां पर कुछ इस तरीके का हमारा ये ओपन होगा। यहाँ पर आप इसके व्यूज़ देख सकते हैं, यहाँ पर एक लाख पचपन हज़ार पाँच सौ तैंतीस व्यू यहाँ पर आ चुके हैं और इसका वॉच टाइम भी काफ़ी अच्छा दिख रहा है। और यहाँ पर जो आपका एवरेज व्यू ड्यूरेशन होता है ये भी अच्छा है। तो आप यहाँ पर आपको बारीकी से सिखाते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम जैसे ओपन करते हैं इस वाली वीडियो को, उसके बाद how to free fire funny video, मैंने एक वीडियो ये बनाई थी। तो यहाँ पर क्या हुआ, इसके अड़तीस हज़ार तीन सौ तिरसठ व्यूज़ आ चुके हैं। अब ये कैसे आए, क्या ऐसी वजह हुई जिसकी वजह से ये वीडियो वायरल हुई? तो सबसे पहले आपको यहाँ पर व्यूज़ देख रहा हूँ, यहाँ पर तैंतीस हज़ार छः सौ तिरसठ हैं। एंड यहाँ पर जो इसका एवरेज व्यू ड्यूरेशन है, अगर जो बंदा एवरेज व्यू ड्यूरेशन को समझ गया उसकी वीडियो यहाँ पर वायरल हो जाएगी। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कि ये 48 सेकंड से 1 मिनट 9 सेकंड दिखा रहा है। नीचे आप देख रहे होंगे इसका 1 मिनट 23 सेकंड के नीचे आप देख रहे होंगे 48 सेकंड और एक, एक मिनट और 9 सेकंड दिखा रहा है। तो ऐसा क्या है ये? तो इसका ये कहना है कि अगर 1 मिनट 9 सेकंड से ऊपर आपकी वीडियो को देखा जा रहा है, हर बंदा आपकी वीडियो को 1 मिनट 9 सेकंड तक देख रहा है, तो आपकी वीडियो यहाँ पर एरो ऊपर की तरफ हो जाएगा। आप देख रहे हैं ना, यहाँ पर ग्रीन एरो ऊपर की तरफ है।
और ये जैसा बता रहा है वैसा ये दिखा रहा है, ठीक है। और आप ऊपर व्यूज़ में भी इसी तरह के देखेंगे कि 90 से और 170 व्यू ये मांग रहा था और यहाँ पर व्यूज़ काफ़ी ज़्यादा हो चुके हैं, तो एरो ऊपर की तरफ चला गया है। नीचे बात करें अगर वॉच टाइम की, अब वॉच टाइम यहाँ पर मेन, तो गाइस वीडियो जो वायरल होती है उसका यहाँ पर मेन रीज़न यही होता है कि अगर आपका एवरेज व्यू ड्यूरेशन यहाँ पर अच्छा आ रहा है तो यहाँ पर आपकी वीडियो वायरल होने के चांस बढ़ जाते हैं। और अगर आपका एवरेज व्यू ड्यूरेशन अच्छा आ रहा है तो जाहिर सी बात है यहाँ पर आपका वॉच टाइम भी अच्छा आएगा। यानी बंदे आपकी वीडियो अगर ज़्यादा देख रहे हैं, ज़्यादा टाइम तक आपकी वीडियो को देख रहे हैं, तो आपका वॉच टाइम भी यहाँ पर ज़्यादा इंक्रीज़ होगा। और अगर आपका एक बार वॉच टाइम यहाँ से इंक्रीज़ हो गया तो समझिए भाई आपकी बल्ले बल्ले होने वाली है, क्योंकि आपकी वीडियो यहाँ पर वायरल होने वाली है। तो ये देखिएगा, अगर यहाँ पर वॉच टाइम ये कह रहा था कि एक घंटा, यानी यहाँ पर एक घंटा मांग रहा था और यहाँ पर तीन घंटे आपको देना थे, एक घंटे से तीन घंटे ऊपर देना थे, तो तीन घंटे यहाँ पर कंप्लीट हुए और ये ऊपर की तरफ एरो हो चुका है। उसके बाद हम जाएंगे एनालिटिक्स में। एनालिटिक्स में जाने के बाद आपको रियल व्यूज़ दिखेंगे। तो ये रियल व्यू क्या है, तो यहाँ पर ये दिखा रहा है कि 48 घंटे में आपके 1009 यहाँ पर व्यूज़ आए हैं। उसके बाद यहाँ पर वॉच टाइम आप देख रहे होंगे एरो ऊपर की तरफ है। उसके बाद सब्सक्राइबर यहाँ पर एक सौ इक्यावन आए हैं 28 दिन के अंदर। और यहाँ पर और भी बहुत सी चीज़ें हैं जो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। एंड यहाँ पर जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है ऑडियंस रिटेंशन। ऑडियंस रिटेंशन कितनी होना चाहिए ये आपको बता दूं तो जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो यहाँ पर 30.6% यहाँ पर ऑडियंस रिटेंशन है। तो ये कैसे हुई, क्योंकि यहाँ पर एवरेज व्यू ड्यूरेशन 1.23 यानी 1 मिनट 23 सेकंड तक वीडियो देखी जा रही है, तो ये 30% यहाँ पर एवरेज वीडियो यहाँ पर ऑडियंस रिटेंशन बना है। अगर आपका ऑडियंस रिटेंशन 30% से ऊपर बनता है ना तो आपकी वीडियो और बूस्ट होगी, आपकी वीडियो और वायरल होगी। अगर आपका इससे नीचे होता है तो यहाँ पर हो सकता है वीडियो कम यहाँ पर व्यूज़ आए। इसके बाद आते हैं इम्प्रेशन पे। इम्प्रेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपकी वीडियो पे, अब जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आपका यहाँ पर ऑडियंस रिटेंशन अच्छा आ रहा है तो यहाँ पर यूट्यूब क्या करेगा, आपकी वीडियो के इम्प्रेशन भेजेगा। अब इस वीडियो के इम्प्रेशन आप देख सकते हैं लाइफ टाइम के यहाँ। तो यहाँ पर आपने देखा होगा कि वीडियो के इम्प्रेशन यूट्यूब ने 3 लाख करके कुछ भेजे हैं, जिससे यहाँ पर व्यूज़ आए हैं। एंड यहाँ पर अब बात करते हैं इम्पोर्टेंट पॉइंट, यहाँ पर है इम्प्रेशन क्लिक थ्रू रेट यानी सीटीआर। तो ये सीटीआर क्या होता है, सीटीआर होता है हमारा थंबनेल, यानी अगर थंबनेल पे जो क्लिक मार रहा है ना, अगर यहाँ पर आपका थंबनेल अट्रैक्टिव है तो यहाँ पर बंदा क्लिक करेगा और क्लिक करेगा तो यहाँ पर आपका सीटीआर बढ़ेगा। सीटीआर यहाँ पर आपका देख रहे होंगे यहाँ पर 10.4% है। अगर यहाँ पर मेरा 12% तक पहुँच जाता ना तो ये वीडियो और वायरल होती और इसमें व्यूज़ आते।
तो यहाँ पर मेरा थंबनेल कहीं ना कहीं थोड़ा सा डाउन है, यहाँ पर थंबनेल मुझे इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। और अगर मान लीजिए यहाँ पर 16% या फिर 18% आ गया ना, तो आपकी यहाँ पर बल्ले बल्ले हो गई, क्योंकि इससे आपकी वीडियो के इंप्रेशन और जाएंगे और आपके बंदे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इंप्रेशन और बढ़ेगा, इससे वीडियोस आपकी यहाँ पर बहुत ज़्यादा बूस्ट होगी। अब यहाँ पर देख रहे होंगे आपके यूट्यूब सर्च 87% मेरी व्यूज़ जो हैं वो यूट्यूब सर्च से आए हैं। उसके बाद अदर यूट्यूब फीचर्स से 8% आए हैं। उसके बाद आते हैं ब्राउज फीचर। तो अब इतना तो आपने अब जान लिया है ना। तो अब यहाँ पर बात करते हैं, थोड़ा सा यहाँ पर करते हैं और यहाँ पर आपको और इम्पोर्टेंट पॉइंट बताते हैं। जैसे कि मेरी वीडियो जब लोगों को पसंद आई तो वो मजबूर हो गए उसको शेयर करने के लिए। अब यहाँ पर उन्होंने व्हाट्सएप पे भी शेयर किया है, यहाँ पर 74.3% तक यहाँ पर शेयर की गई है। एंड्रॉयड मैसेंजर द्वारा भी यहाँ पर 2.9% शेयर की गई है। उसके बाद फेसबुक पे यहाँ पर 2.9% शेयर की गई है। यानी वीडियो में यहाँ पर दम है, इसीलिए बंदे इस वीडियो को शेयर कर रहे हैं और यही वजह होती है कि वीडियो वायरल होती जाती है और यहाँ पर व्यूज़ आते रहते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है इस चीज़ के लिए। और यहाँ पर आते हैं अगर इंगेजमेंट, इंगेजमेंट में भी आपको दिखाएगा यहाँ पर ऑडियंस रिटेंशन, यहाँ पर 30% ऑडियंस रिटेंशन है। तो ये आप सब ज़रूर चेक कीजिएगा। अगर आप वीडियो अपलोड करते हैं ना तो आप यहाँ पर 3 से 4 दिन बाद इस चीज़ को ज़रूर चेक कीजिएगा। अगर आपको यहाँ पर लगता है कि इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट यानी CTR यहाँ पर कम आ रहा है, अगर आपका 4% या 3% आ रहा है तो आप फ़ौरन अपने थंबनेल को चेंज कीजिए, क्योंकि थंबनेल अगर आपका यहाँ पर बेहतर बनाओ, क्लिकेबल होगा ना अगर, तो बंदे इसको क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पर CTR बढ़ेगा और CTR बढ़ेगा तो आपके यहाँ पे व्यूज़ भी बढ़ेंगे। अब बात करते हैं यहाँ पर मैंने यहाँ पर क्या गलती की जिसकी वजह से मेरी वीडियो यहाँ पर कुछ वीडियो नीचे की तरफ डाउन गई हैं। तो इसके लिए आपको मैं अभी लेटेस्ट यहाँ पर वीडियो बता देता हूँ। तो यहाँ पर गाइस मैंने एक वीडियो अभी लेटेस्ट बनाई है, फ़ोटो में बादल कैसे चलाएं। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी है तो ये वीडियो को देख लेना। अब मैंने यहाँ पर क्या गलती की, मैंने गलती ये की है कि मैंने यहाँ पर सर्चेबल टॉपिक पे ये वीडियो बनाई है, इसको लोग सर्च कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने दिक्कत यह है कि हमारे सब्सक्राइबर जो हैं वो इसमें इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं, उनको ये वीडियो देखना ही नहीं थी। तो उन्होंने यहाँ पर क्या किया, उन्होंने 55 सेकंड तक इस वीडियो को देखा और यहाँ से कल्टी हो लिए। अब हो सकता है मैंने यहाँ पर कुछ गलती की हो, वीडियो में मैंने कुछ ऐसा बोल दिया जो उनको पसंद ना आ रहा हो, क्योंकि उनको इस तरीके की वीडियो देखना नहीं थी। सिर्फ उन्होंने ओपन की और 55 सेकंड तक देखी और यहाँ से कल्टी हो लिए। इससे क्या हुआ, यहाँ पर मेरा वॉच टाइम जो है वो 1 घंटा आया, लेकिन यहाँ पर 2 घंटे मांग रहा है। अगर 2 घंटे हो जाते तो एरो ऊपर की तरफ हो जाता। और यहाँ पर जो एवरेज व्यू ड्यूरेशन है ये अगर यहाँ पर 1 मिनट 24 सेकंड हो जाता तो ये एरो ऊपर की तरफ हो जाता, यानी मेरी वीडियो यहाँ से वायरल होने के पूरे पूरे चांसेस हो जाते। अब यही वजह होती है कि हमारे जो टैग्स लगे होते हैं वो रैंक तो करते हैं, लेकिन उसके बाद वो रैंक करना बंद कर देते हैं। यहाँ पर अगर बंदा वीडियो को सर्च कर रहा है कि अगर बादल को सर्च कर रहा है कि फ़ोटो में बादल कैसे चलाएं, तो उनको वो वीडियो नीचे दिखेगी, ऊपर नहीं आएगी। अब यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि मेरा इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट कितना आया, यहाँ पर 6.3 आया है, यानी ये कुछ बेहतर नहीं है। अगर ये 8 से 10 हो जाता तो थोड़ा सही रहता।
तो अब बंदों ने यहाँ पर वीडियो को सही नहीं देखा, इसलिए यहाँ पर इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट सही नहीं रहा। और उसके बाद जो वीडियो का इंप्रेशन है वो भी यहाँ से सही नहीं गया है। एंड यहाँ पर अब बताते हैं ऑडियंस रिटेंशन यहाँ पर कितना बेकार आया है। तो आप देख रहे होंगे यहाँ पर 18.5% ऑडियंस रिटेंशन आया है। तो ये सही नहीं है, क्योंकि यहाँ पर अगर 30 से 35 या 40% आता तो ये वीडियो वायरल होने के चांसेस थे। तो जब भी आप अगर वीडियो को अपलोड करें और उसके 3-4 दिन बाद इन चीज़ों को ज़रूर चेक कीजिएगा कि आपका ऑडियंस रिटेंशन यहाँ से बढ़ रहा है, आपका इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट यहाँ से बढ़ रहा है, ये सारी चीज़ों को आपको देखना है। तो उम्मीद करता हूँ गाइस आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को भी देख लेना और इस वीडियो को नहीं देखा है तो इस वीडियो को भी देख लेना। चैनल पर यार पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही साथ पास में बेल आइकॉन प्रेस कर लेना।